नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। देखो, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 तारीख के जो हमारे आर्टिकल्स बचे हुए थे, 24 को फ्राइडे को हमारा डिस्कशन नहीं हो पाया था तो उससे रिलेटेड, और सैटरडे वाला भी हमारा ड्यू है तो दोनों कवर करेंगे। तो अभी इस वीडियो में तो हम बात करने वाले हैं ट्वेंटी फोर्थ के जो आर्टिकल्स हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक तो एफडीआई का क्या ट्रेंड है उसको लेकर के, एक हम डिस्कस करेंगे एपेक की क्या मीटिंग हुई है, उसमें क्या क्या बातें हुई है, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक जो कॉरपोरेशन है उसकी बात हो रही है, उससे संबंधित आर्टिकल है। एक आर्टिकल हम डिस्कस करने वाले हैं कि अभी इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है हमारे देश की, ठीक है, और एक हम बात करने वाले हैं कि पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए क्या किया जा सकता है, ठीक है, एयर पोल्यूशन पर्टिकुलरली। तो ये चार आर्टिकल्स हैं, एक एक करके देखते हैं। पहले एफडीआई वाला देखेंगे। Reading FDI 2021-22, ठीक है, 2021-22 का जो साल था उसमें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इंडिया में आया था लगभग 84.8 बिलियन डॉलर, जो कि हाईएस्ट था इंडिया में जितना भी इन्वेस्टमेंट अभी तक आया है एफडीआई के तौर पे उसमें। पर वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो 2022-23 का जो साल है उसमें इन्वेस्टमेंट आया हमारे केवल 71.71 बिलियन डॉलर। इसका मतलब ये हुआ कि 2021-22 के कंपैरिजन में 2022-23 के फाइनेंशियल ईयर में लगभग सोलह पॉइंट सोलह परसेंट की रिडक्शन देखने को मिली। चाहे फिर हम इक्विटी की बात करें, that means कोई इन्वेस्टमेंट बड़ी कम बड़ा आया हो शेयर के तौर पे, या फिर री इन्वेस्टमेंट की हाँ बाहर से आई हुई किसी कंपनी ने इंडिया में इन्वेस्ट कर रखा है और उससे जो पैसा कमाया उसको फिर इंडिया में लगा दिया, अदर कैपिटल्स कोई और तरीके से इन्वेस्टमेंट आया हो। हर तरीके से देखा जाए तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट 2022-23 में 71 बिलियन डॉलर्स का रहा, जो कि पिछले साल के कंपैरिजन में, मतलब 2021-22 के कंपैरिजन में, पिछले का मतलब उसके पिछले साल में, है ना, 16% कम रहा। अब डिसएग्रीगेटेड मैनर में देखें, अगर एक एक चीज़ को एनालाइज करें तो हमें पता पड़ेगा कि कहीं ना कहीं रिडक्शन जो है वो आप देखोगे कि इक्विटी फ्लो में ज़्यादा है। इसका मतलब एक तो होता है गवर्नमेंट के थ्रू अप्रूवल लेकर के एफडीआई आए, ठीक है, एक होता है ऑटोमेटिक रूट और एक होता है एक्विजिशन रूट, तीन तरीके से। अब गवर्नमेंट रूट का मतलब तो क्या हो गया कि मान लो आपका इन्वेस्टमेंट बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में, और कुछ ऐसे सेक्टर्स जिनमें अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, बाहर वाले फॉरेन इन्वेस्टर से उनकी बात अगर हम करें तो, तो उनको गवर्नमेंट से कंसल्ट करना पड़ता है, गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना पड़ता है। एक होता है ऑटोमेटिक रूट कि हाँ जी गवर्नमेंट ने पहले अप्रूवल दे रखा है कि आप इस पर्टिकुलर सेक्टर में आप इन्वेस्ट कर सकते हो, गवर्नमेंट के रूट की लेने की ज़रूरत आप नहीं है। और तीसरा एक्विजिशन कि मान लो कि बाहरी कंपनी कोई इंडियन कंपनी को एक्वायर कर रही है, ठीक है, तो इन तीनों तरीकों से अगर देखें ना तो ओवरऑल जो एफडीआई या इन्वेस्टमेंट जो आता है वो कहीं ना कहीं 58.7 पर सेवन बिलियन से रिड्यूस होकर के 46 बिलियन पे पहुंच गया। कहने का मतलब इक्विटी वाला सेगमेंट है ना, जिसमें हिस्सेदारी की बात आती है, वो सेगमेंट डिक्लाइन करा है, ये एकदम क्लियर बात है।
और ये जो डेटा है ये शो करता है कि कहीं ना कहीं हमें इसको थोड़ा माइन्यूटली देखना होगा, क्योंकि हम एक तरफ इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना चाहते हैं, वहीं दूसरी तरफ रियलिटी क्या शो कर रही है कि इन्वेस्टमेंट जो है वो 2021-22 के कंपैरिजन में 2022-23 में कम आया है। अब हम डिसएग्रीगेटेड डेटा की बात करें तो देखो डिक्लाइन किस किस में देखने को मिला है। डिक्लाइन देखने को मिला है एक तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर इंडस्ट्री में, ठीक है, डेटा आप देख सकते हो कहाँ से कितना क्या रिडक्शन हुआ है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है उसमें भी रिडक्शन हुआ है। कंस्ट्रक्शन जिसमें आप इंफ्रास्ट्रक्चर, ये ब्रिज, रेलवे और ये सारी चीज़ें ले सकते हो, ये सारी चीज़ें आ गई। रेल, रोड, ठीक है, ब्रिज कंस्ट्रक्शन ये भी इंक्लूड हो गया, इसमें भी रिडक्शन देखने को मिला है। इसके अलावा मेटलर्जिकल इंडस्ट्री, that means जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं आयरन, कॉपर, इनकी, इनमें भी इन्वेस्टमेंट कम गया है। कहने का मतलब ये तो ऐसी सेक्टर्स हैं जहां पर इन्वेस्टमेंट डाउन गया है। वहीं दूसरी तरफ, दूसरी तरफ हम दूसरे सेक्टर्स की बात करें, जैसे कि सर्विस सेक्टर में फाइनेंस की बात कर लो, बैंकिंग की बात कर लो, इंश्योरेंस की बात कर लो, आउटसोर्सिंग की बात कर लो, रिसर्च और डेवलपमेंट की बात कर लो, कुरियर, टेक्नोलॉजी, टेस्टिंग, एनालिसिस, इनकी बात कर लो, इनमें आपका इन्वेस्टमेंट जो है वो बढ़ा है। केमिकल और फर्टिलाइजर्स की बात करें तो इनमें भी इन्वेस्टमेंट बढ़ा है। ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल्स की बात करें तो भी इन्वेस्टमेंट बढ़ा है। कहने का मतलब ये एरियाज तो ऐसे हैं जहां पर आपको इन्वेस्टमेंट प्लस दिखेगा और ये ऊपर वाले एरियाज ऐसे हैं जहां पर आपको इन्वेस्टमेंट माइनस दिखेगा। तो ये कहीं ना कहीं पिछले पूरे एक जैसे 2022-23 का साल कंप्लीट हुआ, उसका डेटा जो आया उसके बेसिस पर ये बात कही जा रही है। फिर बात आती है कि किन कंट्रीज से जो इन्वेस्टमेंट आता था जिसमें रिडक्शन देखने को मिला है, तो एक तो देखो मॉरिशस से, यूएसए से, नेदरलैंड से, केमैन आइलैंड से, जर्मनी से, ठीक है, इनसे तो इन्वेस्टमेंट जो था वो हुआ है रिड्यूस, ठीक है। वहीं दूसरी तरफ सिंगापुर, यूएई और साइप्रस, यहाँ से इन्वेस्टमेंट बढ़ा है। अब आप देखो केमैन आइलैंड कंट्री है ना, ये एकदम कहते हैं ना टैक्स हेवंस है। केमैन आइलैंड ले लो और साइप्रस ले लो, दोनों के दोनों। साइप्रस वाला तो कल परसों हमने आर्टिकल भी डिस्कस किया था कि किस तरीके से इंडिया से दो नंबर का या गलत तरीके से कमाया हुआ पैसा साइप्रस में ले जाया जाता है और वहाँ से फिर बाद में वहाँ की सरकार फैसिलिटेट करती है और वो पैसा साइप्रस से घूम करके वापस इंडिया में इन्वेस्टमेंट के तौर पे आता है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं शो होती हैं। अब केमैन आइलैंड की बात करें, ये कोई बड़ा कोई कंट्री नहीं है, छोटे से आइलैंड कंट्रीज़ हैं, बट यहाँ की सरकारों ने क्या कर रखा है कि टैक्स में इतना रिलैक्सेशन देते हैं कि जो भी लोगों का दो नंबर का पैसा होता है वो वहाँ ले जा कर के इन्वेस्ट कर देते हैं, वहाँ पर कंपनियाँ खोल देते हैं जिसके आधार पर एक दो परसेंट टैक्स दे करके और बहुत सारा पैसा बचा लेते हैं, फिर उसी पैसे को इंडिया में ला करके इन्वेस्ट कर दिया करते हैं, ठीक है।
एफडीआई फ्लोज की अगर बात करें तो आप देखो दो हज़ार इक्कीस बाईस दो से दो हज़ार बाईस तेईस में फर्स्ट सिक्स मंथ की अगर बात करें तो उस टाइम पर थोड़ा सा कहीं ना कहीं डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। मतलब अभी जो छः महीने गए हैं वो, और दूसरी तरफ अगर नज़र डालें उधर तो एफडीआई फ्लो जो है वो कहीं ना कहीं रिड्यूस हुआ है, ये चीज़ हमें समझनी होगी। ठीक है, अब देखो यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमारे हाथ में नहीं है, हमारे कंट्रोल में नहीं है, उनके बारे में अगर देखें तो देखो United Nation Conference on Trade and Development, UNCTAD की अगर बात करें ना तो अंकटाड के द्वारा global foreign investment report release की जाती है, जिसमें कहा है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें ग्लोबल लेवल पे उसमें 12% तक रिडक्शन है। That means around 1.3 trillion dollar investment जो है वो डिक्लाइन कर गया है। अब इसके पीछे क्या कारण है? देखो इसके पीछे कारण यह है कि डेवलप्ड कंट्रीज़ के हालात हैं ख़राब, कि वहाँ से इतना ज़्यादा फाइनेंशियल फ्लो हो नहीं पा रहा है। दूसरा, डेवलपिंग इकोनॉमीज़ हैं वो थोड़ा सा परफॉर्म अच्छा कर रही हैं, पर वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी नहीं परफॉर्म कर रही हैं कि इन्वेस्टमेंट को एब्जॉर्ब कर सकें। इसके अलावा देखा जाए तो अभी दुनियादारी में जो लड़ाइयों के माहौल बने हुए हैं, पहले यूक्रेन का मुद्दा था, अब इसराइल हमास का है। वो बात ठीक है कि अभी थोड़ी लड़ाई रुकी है तो शांति है, बट कहीं ना कहीं इकोनॉमिक सिचुएशन जो है वो बिगड़ी हुई है। मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन की बात करें तो देखो इन्फ्लेशन है वो अब थोड़ा सा कंट्रोल आने लगी है, बाकी पिछले 10-12 महीनों में हालत थी ख़राब वेस्टर्न कंट्रीज़ की। इसके अलावा जो अलग-अलग कंट्रीज़ की अपनी डोमेस्टिक पॉलिसीज़ हैं, वहाँ के जो सेंट्रल बैंक्स हैं उनकी पॉलिसीज़ हैं, उसके चलते भी कहीं ना कहीं जो अट्रैक्शन होना चाहिए, जो एक कहता है ना कि इन्वेस्टमेंट जिन डेवलप्ड कंट्रीज से आता है वो आ नहीं पा रहा है। इसके अलावा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी वाली केस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब देखो बात ऐसी है कि जो चाइना के साथ में एक दुश्मनी का माहौल बना हुआ है वेस्टर्न कंट्रीज़ में इकोनॉमिकली, कि वो कहीं ना कहीं चाइना पे अपनी डिपेंडेंसी जो है वो रिड्यूस करना चाहते हैं। तो इसके लिए हम बात करते रहते हैं चाइना प्लस वन स्ट्रेटेजी की। पर चाइना प्लस वन स्ट्रेटेजी का अगर हमें बेनिफिट उठाना है तो इन ट्रेंड्स को हमें समझना होगा कि एफडीआई फ्लो जो है वो पिछले डेढ़ साल में रिड्यूस हुआ है इंडिया में, अगर आज की डेट की बात करें तो। तो ये रिडक्शन क्यों हुआ है और किन कमियों को हम हमारे लोकल लेवल पे टैकल कर सकते हैं, उन पर हमें एफर्ट्स डालने होंगे। बाकी ग्लोबल जो इश्यूज हैं उनमें भी देखो इंडिया तो अपनी तरफ से कंड्यूसिव सिचुएशन लाना चाह रहा है कि कैसे भी करके लड़ाइयाँ रुके, है ना, जियोपॉलिटिकल टेंशन है वो रिड्यूस हो। बट ये है कि कहीं ना कहीं डेटा शो करता है कि हमारे लिए कुछ कंसर्न्स हैं एफडीआई को अट्रैक्ट करने में, तो उनको हमें थोड़ा सा ज़्यादा अटेंशन देने की ज़रूरत है। तो एक, एक ट्रेंड को शो करता हुआ आर्टिकल था। आगे चलते हैं। अगला आर्टिकल है एंगेजिंग विद एपेक।
गुरजीत सिंह जी के द्वारा लिखा आर्टिकल है। एपेक का मतलब एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन। ये 2023 की इसकी मीटिंग होती है और ये मीटिंग ऑर्गेनाइज करवाई है अब की बार यूएसए ने सैन फ्रांसिस्को में। आप देखोगे कि 12 साल के गैप के बाद में एपेक की मीटिंग को होस्ट किया है यूएसए ने। तो इसका मतलब यूएसए का सोचना है कि यूएस इज बैक। इसका मतलब ये हो गया कि कहना एक सिनेरियो बना हुआ था कि यूएसए जो है या वेस्टर्न जो इन्फ्लुएंस है वो डिक्लाइन की तरफ जा रहा है, बट यूएसए ने एपेक की मीटिंग करवाई जिस मीटिंग में चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग भी प्रेजेंट होते हैं और उसी के साइडलाइन में और मीटिंग्स भी ऑर्गेनाइज कराई जाती है। आप देखोगे कि एपेक की जो ये मीटिंग हुई है, इस मीटिंग का एक फाइनल डिक्लेरेशन निकला, उस डिक्लेरेशन को बोला गया है गोल्डन गेट डिक्लेरेशन। याद रख लेना, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्पफुल है और आंसर राइटिंग में भी आपको फर्दर मटेरियल की हेल्प दे देगा। तो गोल्डन गेट डिक्लेरेशन, देखो डिक्लेरेशन में सब कुछ चीज़ें जो थी वो मोर और लेस ट्रेड, इन्वेस्टमेंट इनसे रिलेटेड थी, बट इसमें दो पॉइंट्स थे, एक तो था यूक्रेन वाला मुद्दा और एक था हमास इजराइल वाला मुद्दा। इन दोनों मुद्दों को जब इंक्लूड करके स्टेटमेंट देने की कोशिश की तो चाइना और रशिया की तरफ से जो है ऑब्जेक्शन आ गया। वो ऑब्जेक्शन ऐसे आ गया कि देखो एक में तो डायरेक्टली इन्वॉल्व कौन है, रशिया, और दूसरी तरफ अगर देखें तो दोनों के दोनों इश्यूज जो हैं कहीं ना कहीं जियोपॉलिटिकल है, जबकि एपेक में एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन ये इकोनॉमी के ऊपर ज़्यादा फोकस करता है, ये कंट्रीज़ की बजाय इकोनॉमी पे ज़्यादा फोकस करता है, है ना, देशों की बजाय अर्थव्यवस्थाओं पर ज़्यादा फोकस करता है। तो ऐसी परिस्थिति में चाइना और रशिया ने ऑब्जेक्ट कर दिया, बोले कि जब आप इकोनॉमिक कॉपरेशन की बात ही कर रहे हो तो फिर इसको बंद करो, इस पर बातचीत करने की कोई ज़रूरत है नहीं। फिर इस चीज़ को देखो फाइनली ये किया गया कि चलो ठीक है, यूक्रेन और वेस्ट एशिया का जो मुद्दा है उसके बारे में कोई डिक्लेरेशन में कोई मेंशन नहीं होगा, बाकी जो है इन्वेस्टमेंट और ट्रेड के बारे में बातचीत हुई। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हुई वो कि यूएस चाइना समिट इसमें इंक्लूडेड थी। यूएस और चाइना समिट क्यों? क्योंकि एक साल से ज़्यादा का समय हो गया जब से चाइना ने मिलिट्रीली एंगेज करना बंद कर रखा है, कोई कम्युनिकेशन प्रॉपरली सेटल नहीं था टॉप लेवल पे चाइना और यूएस के बीच में, तो उसको एक रिवाइवल देने की बात जो है वो हो रही है। कहने का मतलब दोनों कंट्रीज़ की तरफ से एक एफर्ट है कि कहीं भी कर, कैसे भी करके आगे बढ़ा जाए थोड़ा सा पॉजिटिव एस्पेक्ट में। अब इसके पीछे कारण क्या है? देखो सबसे बड़ी बात तो ये है कि चाइना की इकोनॉमी है ना वो बहुत जल्दी ग्रो, मतलब बहुत जल्दी जो ग्रोथ रेट है वो डिक्लाइन कर रही है उसकी। दूसरा, चाइना अपनी तरफ इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना चाहता है, टेक्नोलॉजी चाइना को चाहिए। कैसे? क्योंकि चाइना में जो भी मैन्युफैक्चरिंग हुई है ना वो मैन्युफैक्चरिंग बेसिकली अमेरिकन ब्रांड्स या वेस्टर्न ब्रांड्स की हुई है। अब ब्रांड अगर वहाँ का है और चाइना में उसकी अगर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है तो कहीं ना कहीं चाइना के पास में खुद का कुछ भी नाम नहीं है, और नाम नहीं है तो बेचेगा क्या, इस तरीके से। और दूसरी तरफ यूएस की तरफ से भी अपने एक्शंस लिए गए कि चाइना ने सीधा यूएसए को चैलेंज करना स्टार्ट कर दिया। तो इस केस में यूएसए का जो सपोर्ट था, मेन था एक तरीके से टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का सपोर्ट, उसको यूएसए ने रोक दिया। तो इस वजह से चाइना कहीं ना कहीं अंडर प्रेशर आ गया। ऐसे में बाइडन ने अपनी मीटिंग ऑर्गेनाइज कराई है ना एपेक वाली। इस एपेक मीटिंग में एक चीज़ बड़ी काम की गई है, जो भी यूएसए बेस्ड कंपनियों के सीईओज वहाँ पर प्रेजेंट थे उनको, कि बोला हम चाइना के साथ डी कपल नहीं कर रहे हैं, डी रिस्क कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि कहीं ना कहीं यूएस है वो चाइना के इर्द गिर्द घूमना नहीं चाहता, बट यस चाइना जहाँ जहाँ भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता दिखेगा यूएस उसके साथ एंगेज करेगा। मतलब एक सेलेक्टिव अप्रोच लेना चाहता है यूएस, प्लस एक डाइवर्सिफिकेशन करना चाहता है चाइना से। कहने का मतलब ये हो गया कि चाइना ही एक ऑप्शन हो ऐसा नहीं चाहता यूएस, चाइना भी एक ऑप्शन है ये चाहता है यूएसए। ठीक है, इसके अलावा यूएस जापान कोरिया, ये एक ट्राइलेटरल मीटिंग और होती है साइडलाइंस में। ठीक है, यूएस जापान कोरिया एक एपेक के साइडलाइन में मीटिंग और होती है। इस मीटिंग की बात करें तो ये तीनों के तीनों देखो डेमोक्रेटिक कंट्रीज है ईस्ट एशिया में, पर आप देखोगे कि जापान को एक सिग्नल मिला है यहाँ से कि भाई आप चाइना के साथ में एंगेजमेंट शुरू करो, चाइना भी इंटरेस्टेड है, और उस चीज़ को लेकर के आगे बातचीत भी हुई, जिसमें जापान के प्राइम मिनिस्टर किशिदा और चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, इनके बीच की मीटिंग हुई और दोनों जो हैं वो ट्रेड को लेकर के एक न्यू डायलॉग फ्रेमवर्क तैयार करने पे काम कर रहे हैं। इसमें क्या है कि कहीं ना कहीं सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी और दूसरी टेक्नोलॉजीज हैं उनका ट्रांसफर और उनका एंगेजमेंट बढ़े। अब आप देखो कि जापान चाइना कोरिया ये ऑलरेडी एक ट्राइलेटरल फॉरेन मिनिस्ट्रियल मीटिंग पे काम कर रहे हैं। उस मीटिंग की अगर बात करें तो आप देखोगे कि ओवरऑल जापान आ, क्या नाम है और यूएसए ये तो एपेक या एपेक के साइडलाइन में मीटिंग कर रहे हैं या फिर दूसरी लेवल पे मीटिंग हो रही है, और तीसरा बच गया ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया के president prime minister Anthony Albanese वो चाइना की विजिट पे जाते हैं। तो क्वाड के चार मेंबर कंट्रीज उनमें केवल एक इंडिया बच गया जो कि इस टाइम पर चाइना से डायरेक्टली एंगेज नहीं कर रहा है। इससे रिलेटेड हमने ऑलरेडी एक आर्टिकल डिस्कस किया था। सो पॉइंट is कि कहीं ना कहीं चाइना जो है वो नॉर्मलाइज करना चाह रहा है सिचुएशन को, ठीक है, और इसके साथ में तीनों बाकी क्वाड के जो तीनों कंट्रीज हैं वो भी एंगेज कर रहे हैं। एपेक की मीटिंग की बात करें तो वहां पर ताइवान की तरफ से भी रिप्रेजेंटेशन था। जैसे मैंने आपको बताया कि एपेक जो है उसमें इकोनॉमीज के ऊपर फोकस किया जा रहा है, ना कि कंट्रीज पे। तो ऐसी परिस्थितियों में ताइवान एक इकोनॉमी के तौर पे देखा जा रहा है, तो ताइवान भी वहां पर प्रेजेंट था एपेक में, एपेक की मीटिंग में। तो ये चीज़ें शो करती हैं कि कहीं ना कहीं इंडिया को एपेक की तरफ एक रुझान रखने की ज़रूरत है। साथ में चाइना को कंटेन करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे, डोनाल्ड ट्रंप से पहले चाइना को कंटेन करने के लिए इकोनॉमिक प्रोग्रेस को इंश्योर करने के लिए, by the way economic progress को इंश्योर करने के लिए ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप टीपीपी करके एक प्रोग्राम लॉन्च किया जाता है, प्रोबेबली बराक ओबामा के टाइम पे। फिर इसमें क्या था कि डोनाल्ड ट्रंप जैसे प्रेसिडेंट बनते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही देखा कि टीपीपी से यूएसए को इतना बेनिफिट नहीं है, तो उन्होंने खुद को विड्रॉ कर लिया। और ऐसी परिस्थितियों में फिर बाद में कॉम्प्री ये जो टीपीपी था इसका नाम बदल करके comprehensive and progressive agreement TPP कर दिया इसका नाम, मतलब comprehensive and progressive agreement for trans Pacific partnership. ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ठंडे बस्ते में था, एपेक भी ठंडे बस्ते में था और ये टीपीपी था ये भी ठंडे बस्ते में था। पर इसके ऊपर भी अब बातचीत हुई, यूके की एंट्री हो गई है अब सीपीटीपीपी में। That means अभी यूनाइटेड किंगडम भी जो है वो एशिया पैसिफिक रीजन में अपना रोल प्ले करना चाहता है। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ समझनी होगी, एक वर्ड तो आ रहा है एशिया पैसिफिक, एक हम बार बार डिस्कस करते हैं रिसेंट टाइम में इंडो पैसिफिक। अब देखो एशिया पैसिफिक की बात करें ना, तब तो देखो एशिया के जो ईस्टर्न एरिया में लोकेटेड कंट्रीज़ हैं वो, और पैसिफिक से अपनी जो कोस्टल लाइन शेयर करने वाले कंट्रीज़ हैं या लिटोरल शेयर करने वाले कंट्रीज़ हैं वो, उनकी एंगेजमेंट है। तो इसमें तो देखो चाइना और यूएस के रिलेशन इतने बिगड़े हुए नहीं दिखाई देंगे। पर वहीं पर अगर इंडो पैसिफिक की बात आ जाती है तो यहाँ पर इंडियन ओशियन का जो एंगल डाल दिया जाता है तो फिर वहाँ पर कहीं ना कहीं चाइना के एग्रेशन के चलते एक इशू आता है। जबकि ये दोनों वर्ड्स जो हैं एशिया पैसिफिक और इंडो पैसिफिक, इनमें एशिया पैसिफिक पहले कॉमनली यूज होता था, अब आजकल इंडो पैसिफिक ट्रेंड में आ गया। बट एपेक की ये जो मीटिंग हुई है इसमें एशिया पैसिफिक फिर से एक तरीके से हाईलाइट होने लग गया है। अब आप देखोगे कि ये जो एपेक की मीटिंग हुई है इसके पीछे एक लॉजिक क्वाड की तरफ से भी है। वो कैसे? देखो क्वाड की मीटिंग प्रोबेबली टोक्यो में होती है एक, तो उस मीटिंग में यूएसए की तरफ से इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क एक प्लान दिया था जो बाइडन ने, है ना। उसके अंदर तीन पिलर्स के ऊपर काम करना था। वो तीन पिलर क्या क्या है वो देखते हैं। सबसे पहला तो था सप्लाई चेन रेजिलियंस का, supply chain resilience, clean energy और एंटी करप्शन का, ठीक है। एक तो हो गया सप्लाई चेन रेजिलियंस का, दूसरा हो गया clean energy and anti corruption, और एक पिलर था इसका ट्रेड का। तो ऐसे में ट्रेड वाले पिलर में इंडिया ने बिल्कुल भी एंगेज करने से मना कर दिया, बोला हम बिल्कुल भी एंगेज नहीं करेंगे, बाकी हम बायलैटरली हमारे हिसाब से देखेंगे, बाकी सप्लाई चेन रेजिलियंस हो, क्लीन एनर्जी और एंटी करप्शन वाला सेगमेंट है, बोला उसमें हम एंगेज करेंगे। अब ऐसी परिस्थितियों में जो यूएसए के द्वारा Indo Pacific economic framework propose किया गया था, उन तीनों पिलर्स में से इंडिया एक में ट्रेड में एंगेज नहीं कर रहा है, तो ऐसे में यूएसए और ऑप्शंस जो बचे हुए हैं उनको एक्सप्लोर करने में लग गया, और उसी के चलते एपेक जो है उसकी मीटिंग जो चाइना ने यूएसए ने ऑर्गेनाइज कराई और उसमें एपेक में जो है वो चाइना भी मेंबर रहता है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो क्वाड की जो मीटिंग हुई, ठीक है, क्वाड की मीटिंग हुई थी टोक्यो में, है ना, अब आए फर्दर अभी होने वाली भी है, ठीक है, पर जो प्रीवियस मीटिंग हुई थी उसमें इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क की बात जो हुई थी वो कहीं ना कहीं फेल हो गया, मटीरियलाइज नहीं हो पाया, ठीक है, क्योंकि इसमें जो तीसरा पिलर है उसमें इंडिया ने एंगेज करने से मना कर दिया और बाकी जो दो पिलर है supply chain resilience, clean energy and anti corruption, तो ये चीज़ कहीं ना कहीं ठंडे बस्ते में चली गई। तो यूएसए अपनी इकोनॉमी को एक्सपेंड करना चाहता है, यूएसए की इकोनॉमी भी है वो भी सैचुरेशन पे है, तो ऐसी परिस्थितियों में एपेक से बढ़िया ऑप्शन इनको भी एक बार दिखा नहीं। अब कुल मिलाकर के देखा जाए तो एपेक रीएक्टिवेट होता हुआ दिखाई दे रहा है, चाइना के साथ में एंगेजमेंट है वो भी होती दिखाई दे रही है। अब देखो इसमें ये बताया जा रहा है कि एपेक के थ्रू जो है वो कहीं ना कहीं जो बाइडन जो है वो एशिया के साथ अपनी एंगेजमेंट है बढ़ाना चाह रहे हैं। बट एक चीज़ ध्यान रखें आप कि चाइना के साथ में बातचीत होना यूएसए के रिलेशनशिप को नॉर्मलाइज कर देगा, ये अभी कहना थोड़ा सा मुश्किल है। अनसर्टेनिटी कहीं ना कहीं बनी रहेगी, क्योंकि यूएस साफ साफ एक चीज़ कहता है कि हम डी रिस्क कर रहे हैं चाइना से, ठीक है। फिर आगे बता रहे हैं राइटर कि जो गोल्डन गेट स्टेटमेंट अभी रिलीज हुआ है एपेक का फाइनल डॉक्यूमेंट, इसकी अगर बात करें तो देखो एक तरफ तो आपके पास में डब्ल्यूटीओ का मैकेनिज्म रहता है जिसमें आपको मोस्ट फेवर्ड नेशन का जो स्टेटस मिलता है, एमएफएन स्टेटस, जिसके तहत आप वर्ल्ड के जितने भी डब्ल्यूटीओ मेंबर कंट्रीज हैं उनके साथ में ट्रेड कर सकते हो more or less on the same terms. But APEC जो है वो कहीं ना कहीं एक अलग ही टर्म्स एंड कंडीशन पे ऑपरेट होने वाला इकोनॉमिक फ्रेमवर्क है, इकोनॉमिक प्लेटफॉर्म है। तो कहीं ना कहीं इंडिया को केवल डब्ल्यूटीओ के भरोसे रहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एपेक जिस तरीके से अभी मीटिंग हुई है इसमें चाइना भी अपनी इकोनॉमी को प्रोग्रेस देना चाहता है, यूएसए चाइना के साथ एंगेज भी करना चाह रहा है और बाकी कंट्रीज के साथ भी एंगेज करना चाह रहा है। तो ऐसे में एक ये बड़ी इकोनॉमीज का एक सेपरेट ग्रुप है, तो इससे हमें दूर नहीं रहना चाहिए, हमें कहीं ना कहीं एपेक के साथ में एंगेज करने की ज़रूरत है, ठीक है। एपेक जो है एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो कि कहीं ना कहीं इंडिया के लिए बहुत बेनिफिशियल हो सकता है, क्योंकि हमारा टारगेट क्या है, हम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हमारी ग्रोथ के बारे में सोचते हैं कि पैसे वाले तभी बनेंगे जब बड़े पैसे वाले कंट्रीज़ को हम बेचेंगे हमारा माल। तो कहने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं एशिया पैसिफिक में हमारी प्रेजेंस है। एशिया पैसिफिक की बात की जाए तो एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन के नाम से एक ग्रुप है, तो इसका मतलब ये हो गया कि इंडिया को अब अपनी एंगेजमेंट उसमें बढ़ानी चाहिए, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यही है कि केवल डब्ल्यूटीओ के भरोसे हमें बैठने की ज़रूरत नहीं है, हमें इस तरीके के मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म्स पे भी एंगेज करने की ज़रूरत है। और यूएस चाइना की जो एंगेजमेंट अभी हो रही है इसमें कहीं ना कहीं हमें ये भी तो देखना चाहिए ना कि एक जो टेंशन वाली सिचुएशन है वो अगर रिड्यूस होती है ना तो इसका फिर बेनिफिट हमें भी मिलेगा, क्योंकि मार्केट जितना कंड्यूसिव होगा इतना ही ज़्यादा हमारा प्रोडक्ट भी बिकेगा। तो कहीं ना कहीं एपेक के साथ हमें एंगेज करना चाहिए, क्योंकि एपेक के साथ एंगेज करने का एक बढ़िया एक पॉइंट ये भी निकल के आता है कि आज चाइना प्लस वन स्ट्रेटेजी पे जिस तरीके से दुनिया चल रही है तो प्लस वन में कहीं ना कहीं इंडिया को अपना ऑप्शन पुट करना चाहिए स्ट्रांगली। और वो कब हो सकता है? जब हम ये मल्टीलेटरल इकोनॉमिक कॉपरेशन एंगेजमेंट्स हैं उनमें हमारा डायरेक्ट पार्टिसिपेशन रहे। ठीक है, तो इस तरीके से ये एक और इकोनॉमी और इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड आर्टिकल हो गया हमारा। अगला आर्टिकल है रेजिलियंस एमिड टर्मोइल। देखो परिस्थिति ग्लोबल सिक्योरिटी या जियो पॉलिटिक्स की बात करें तो कहीं ना कहीं टेंशियस है, बट यस कहीं ना कहीं इंडियन इकोनॉमी ठीक ठाक परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही है। इंडियन सिस्टम थोड़ा सा स्टेबल दिखाई दे रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। सच्चिदानंद शुक्ला जी के द्वारा लिखा आर्टिकल है। इनका ये कहना है कि अभी ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स की बात की जाए तो इसराइल और हमास के बीच में चार दिन का जो सीज फायर डिक्लेयर हुआ है ये एक पॉजिटिव न्यूज़ के तौर पे हमें देखना चाहिए। इसके अलावा एक पॉजिटिव न्यूज़ यह आई है कि चाइना और यूएस के बीच की टेंशन है वो कम हो रही है, जैसे कि अभी हमने प्रीवियस आर्टिकल में बात की कि एपेक की मीटिंग अभी हुई जिसमें चाइना और यूएस की तरफ से वहाँ पर प्रेजेंटेशन था। इसके अलावा वेस्ट एशिया की सिचुएशन हो, ईरान की हो, ताइवान की हो, क्लाइमेट चेंज की हो, मिलिट्री कम्युनिकेशन की हो, इनकी बात की जाए तो सीधी बात है जब दुनियादारी में थोड़ी स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी तो इन मुद्दों पर भी बातचीत होगी। कहने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कंड्यूसिव एनवायरनमेंट के लिए एक पीसफुल सिचुएशन, पीसफुल सर्कमस्टांस होनी ज़रूरी है और वो कहीं ना कहीं अभी बन जाए तो इसका बेनिफिट मिलेगा, जिसकी तरफ वर्ल्ड की बड़ी इकोनॉमीज बढ़ रही हैं, जो कि एक अच्छा साइन है। चलिए फिर फिर बात आती है इकोनॉमिक फ्रंट की, वो था जियोपॉलिटिकल फ्रंट। अब इकोनॉमिक फ्रंट की बात करें, इन्फ्लेशन जो है डेवलप्ड कंट्रीज में वो मोर और लेस डाउन होती चली जा रही है। यूएसए के फेडरल रिजर्व ने पिछले 10 महीनों में बहुत ज़्यादा हॉकिश अप्रोच अपना रखी थी, लगातार वहाँ पर उन्होंने रेपो रेट या पॉलिसी रेट है वो बढ़ा रखी थी, जिसके चलते मार्केट में डॉलर की सर्कुलेशन कहीं ना कहीं कम हुई और उसका नतीजा ये हो रहा है कि यूएसए में जो महंगाई है वो कहीं ना कहीं 3.2% पे पहुंच गई है अक्टूबर में, जो कि एक अच्छा साइन है। सिमिलरली यूरोपियन यूनियन की बात करें तो वहां पर भी इन्फ्लेशन डिक्लाइन हुआ है। दूसरी तरफ अगर बात करें तो फिर बात आती है बॉन्ड यील्ड्स की। बॉन्ड यील्ड का मतलब ये हो गया कि आप जो भी आपके पास में सरकारी या फिर जो भी आप कह सकते हो इन्वेस्टमेंट के लिए आप इंस्ट्रूमेंट्स रिलीज करते हो, डॉक्यूमेंट रिलीज करते हो, उनकी यील्डिंग अगर डाउन चली जाती है ठीक है, यील्डिंग ज़्यादा जाना कहीं ना कहीं रिस्की रहता है मामला। ठीक है, अब यील्डिंग थोड़ी सी कंट्रोल में आ रही है तो इससे बेनिफिट ये होगा कि इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं अट्रैक्ट होता है। इससे बेनिफिट ये होता है कि जो बॉन्ड होल्डर है वो कहीं ना कहीं बेनिफिट में चले जाते हैं। तो इसका पॉइंट यहाँ पर ये आ रहा है कि ग्लोबली अगर देखें तो बॉन्ड यील्ड है वो कहीं ना कहीं अंडर कंट्रोल है, ज़्यादा एकदम हाई नहीं जा रही है। सरकारों को इन्वेस्ट कराने के लिए ज़्यादा मशक्क़त करने की ज़रूरत कम पड़ती है जब बॉन्ड यील्ड कम होती है। ठीक है जी, अब देखो ये बात, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म का मामला हो जाता है जब इन्वेस्टमेंट की बात की जाए, तो पॉइंट ये है कि एक तरफ तो इन्फ्लेशन का चैलेंज था, एक बॉन्ड यील्डिंग की प्रॉब्लम थी, इसके अलावा देखा जाए तो ये जो पॉइंट है हमारा ऊपर वाला जियोपॉलिटिकल टेंशन से, ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव स्विच लेती हुई दिखाई दे रही है, जो कि एक अच्छा सिग्नल है। वहीं दूसरी तरफ हम इंडिया की बात करें तो देखो हमारे भी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है वो ठीक ठाक रेंज में आ गया है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बेस ये जो होता है सीपीआई बेस्ड जो इन्फ्लेशन कैलकुलेट होती है उसकी अगर बात करें तो वो भी आरबीआई की जो रेंज दी हुई है four plus minus two percent उस रेंज में चल रही है, पाँच परसेंट से नीचे। ठीक है, तो इंडिया में भी जो कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन है वो डाउन जा रही है। होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन लगातार नेगेटिव टेरिटरी में चल रही है, जो कि कहीं ना कहीं प्रोड्यूसर्स को कुछ ना कुछ बेनिफिट दे रही है, क्योंकि उनकी इनपुट कॉस्ट है, क्योंकि मार्केट से कुछ खरीद करके फिर आप प्रोड्यूस करते हो, मैन्युफैक्चर करते हो, तो उनकी अगर इनपुट कॉस्ट आपकी रिड्यूस होगी तो आपका प्रोडक्ट भी सस्ता पड़ेगा। इस वजह से आपका मार्केट में प्रोडक्ट जब उतरता है तो वो कॉम्पिटेटिव होता है। तो कहने का मतलब इंडियन इकोनॉमी ठीक ठाक परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही है। जीडीपी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमारी इकोनॉमी बढ़िया परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही है। जीएसटी कलेक्शन की बात कर लो, direct indirect taxes, credit growth की बात कर लो, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है, ये लगातार हमारे देश में प्लस की तरफ ही जा रहा है। But there are some caveats, some alertness, some warnings. पहला पॉइंट देखो, ऑयल प्राइसेस है ना, इनको हमें मॉनिटर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बोला ओपेक प्लस लीडर्स की बोला इस महीने लास्ट में मीटिंग होगी, तो वहाँ पर ये देखने वाली बात है कि ऑयल प्राइसेस वो ज़्यादा ना बढ़ा दे, क्योंकि ऑयल प्राइस के चलते कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी पर सीधा असर पड़ता है। जैसा कि मैं आपको बताता रहता हूँ, हमारी जितनी रिक्वायरमेंट है उसका 80% हम इम्पोर्ट से फुलफिल करते हैं अगर क्रूड ऑयल की बात की जाए तो। तो कहने का मतलब ये है कि ऑयल प्राइसेस को हमें केयरफुली मॉनिटर करने की ज़रूरत है, कहीं पर वो प्राइस ज़्यादा ना चढ़ जाए, नहीं तो हमारी इकोनॉमी के लिए मुश्किलें पैदा हो जाती हैं। दूसरा पॉइंट ये है कि एक्सटर्नल डिमांड एनवायरनमेंट जो है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा इम्प्रूव रहे तो ठीक है। वो कैसे हो सकता है? अगर कंड्यूसिव वर्ल्ड इकोनॉमी सिचुएशन बने, जियोपॉलिटिकल टेंशन्स डाउन हो, तो इससे ऑटोमेटिकली हमारा इन्वेस्टमेंट हमारा इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेगा और सीधी बात है हम कुछ माल भी बेच पाएंगे, हमारा एक्सपोर्ट भी बढ़ सकेगा। फिर हम बात करें डोमेस्टिक फोकस की, देखो जी अभी जनरल इलेक्शन चल रहे हैं। जनरल इलेक्शन की अगर बात की जाए तो पहले तो स्टेट इलेक्शंस हैं, लगभग अभी पाँच स्टेट्स में इलेक्शन हैं। कल का जो वीडियो था ट्वेंटी फिफ्थ वाला आपका जो इसका सैटरडे वाला था वो इसलिए नहीं बना पाया क्योंकि कल चुनाव थे, वोट डालने के लिए फिर गांव जाना पड़ गया था इस वजह से। तो एक तो ये, फिर उसके बाद में जनरल इलेक्शंस आ रहे हैं 2024 में, तो बोले ये चुनावों का क्या परिणाम रहता है इसका भी पूरा असर देखने को मिलेगा हमारी इकोनॉमी पे, क्योंकि फिर वो इन्वेस्टमेंट और ये सारा सेगमेंट देखने को मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर फिर किस तरीके से परसीव करता है कि हाँ भाई किसकी सरकार बन रही है, एनडीए बीजेपी की बन रही है या यूपीए या इंडी ए इंडी अलायंस कांग्रेस वाली गवर्नमेंट बन रही है, कौन सी बन रही है। तो ये सिनेरियोज कहीं ना कहीं अपनी तरफ से हाईलाइट करते हैं कि लोकल जो इश्यूज हैं वो भी कहीं ना कहीं असर डालेंगे। फिर बात आती है मॉनेटरी आरबीआई के द्वारा बनाई जाने पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी जो कि government of India finance ministry के द्वारा बनाई जाने वाली पॉलिसी। बोला अभी तक जो है वो वर्ल्ड में बुरे हालात के बावजूद भी हमारी इकोनॉमी क्यों स्टेबल हो पाई, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी दोनों ने बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन दिखाया और ये चीज़ कहीं ना कहीं आगे भी कंटिन्यू रखने की ज़रूरत है, क्योंकि सरकार चाहे कि हाँ भाई मार्केट में पैसा फ्लोट हो, वहीं इन्फ्लेशन को टैकल करने का आरबीआई का काम है। तो इन दोनों के बीच में एक प्रॉपर बैलेंस बनना ज़रूरी है जिससे कि सरकार इकोनॉमी को भी रन करा सके और आरबीआई इन्फ्लेशन को भी टैकल कर सके। फिर बताई जा रही है, देखो ग्लोबल स्टैंडिंग की बात करें तो वर्ल्ड की बड़ी इकोनॉमीज़ में तो हमारी इकोनॉमी कहीं ना कहीं ग्रो भी कर रही है और स्टेबल भी है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा फ्रेजाइल या वीक है, कहते हैं ना कि अनस्टेबल दिखाई पड़ती है, ऐसा नहीं है। तो ये सीन है, कुछ कंसर्न्स है, कुछ वार्निंग्स है इकोनॉमी के लिए, वो भी हमने देख लिया है। आगे चलते हैं। अगला आर्टिकल है for a breath of of fresh air, वो एयर पोल्यूशन से रिलेटेड आर्टिकल है, डेरेक ओब्रायन जी के द्वारा लिखा आर्टिकल है। ये बेसिकली शुरुआत कर रहे हैं स्टार्ट्स के साथ और वो भी बहुत ज़्यादा ग्रेव सिचुएशन शो करते हैं। कैसे, अगर हम बात करें तो हर दिन पाँच सौ उनचालीस बच्चों की डेथ होती है हमारे देश में, हर घंटे में लगभग 22 बच्चों की डेथ होती है और हर मिनट में, हर 2 से 3 मिनट में एक बच्चे की डेथ हो जाती है हमारे देश में। और ये इसके पीछे बहुत बड़ा कारण बताया जा रहा है एयर पोल्यूशन। हमारे यहाँ पर अगर टॉक्सिक एयर की बात करें तो state of global air 2020 report की बात है कि इंडिया में 1.16 लाख न्यू बॉर्न बेबीज़ हैं, वो 27 दिन के, मतलब शुरुआती जो 27 दिन होते हैं ना, बोला उसी की वजह से 27 दिन के अंदर अंदर ही उनकी मौत हो जाती है। और इसका बोला बहुत बड़ा कारण है air pollution. Lancet planetary health, उसके द्वारा एक स्टडी कंडक्ट की गई, उसमें ये बताया जा रहा है कि हमारे देश में हर पांचवी हर पांचवी मौत जो है वो कहीं ना कहीं एयर पोल्यूशन की वजह से होती है। 2019 में ये बात बोली गई थी। अब आप देखो कि कहाँ एयर पोल्यूशन प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। अब ये तो हो गई बात उनकी जो कि पैदा हो चुके हैं, जो कि खुद एक इंडिविजुअल के तौर पे काम जी रहे हैं।
अब बात करते हैं कि एयर पोल्यूशन किस हद तक मार रहा है हमारे, मतलब एक तरीके से हमारे रिसोर्स को किस तरीके से ख़त्म कर रहा है। वो देखो कि प्रेग्नेंट वुमेन अगर बैड एयर क्वालिटी के लिए एक्सपोज हो जाती हैं तो still birth, premature delivery, low birth weight बच्चों का होना बहुत ज़्यादा देखा गया। स्टिल बर्थ का मतलब हो गया कि गर्भ में ही बच्चे का मर जाना, वहीं पे भ्रूण खत्म हो जाता है। Pre term delivery that means nine months जब कंप्लीट होते हैं उससे पहले ही बच्चे की डिलीवरी हो जाना। लो बर्थ वेट, जन्म के समय बच्चे का वजन बहुत कम देखने को मिल रहा है। तो ये सीन क्या कहता है कि कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेशन एयर पोल्यूशन की वजह से बहुत ज़्यादा है। अब सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला कंटेंट है एयर में, that is particulate matter 2.5। ये इतना बारीक होता है कि इसका डायमीटर भी देखें तो वो 2.5 माइक्रोमीटर या उससे भी कम होता है। और ये हमारे देश में जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है कि एक एवरेज उम्र कितनी है इंडियंस की, वो बोला 5 साल तो कम कर चुका है और पता नहीं कितना कम करेगा। दिल्ली में तो आपको पता है ना 12 साल के लगभग कम हो चुका है। मतलब पूरे देश में अगर लोग 70 साल जीते हैं तो दिल्ली के लोग 58 या 59 साल की उम्र ही लेंगे एवरेज। ये सीन है सीधा। इसके अलावा दिल्ली एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें, एयर दिल्ली के एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो स्टेटस है ना, स्टैंडर्ड्स हैं, उसके कंपैरिजन में हमारे 8 से 10 गुना ज़्यादा पॉल्यूशन लेवल चल रहा है। इसका मतलब ये है कि दिल्ली में या पॉल्यूटेड सिटीज़ में रहने वाले जो लोग हैं वो बिना स्मोकिंग किए भी, इंटेंशनल स्मोकिंग किए भी, वो 30 सिगरेट दिन की पी जाते हैं। इतना बुरा हाल है। अब दिल्ली में जैसे ठंड आती है हालत हो जाती है ख़राब। जैसे कि आपको पता है कि ठंड आते ही हवा हो जाती है ठंडी, ठंडी हवा होगी तो उसकी टेंडेंसी होती है सिंक करने की, तो जो पॉल्यूटेंट मटेरियल है वो दिल्ली में वहीं की वहीं ट्रैप हो जाता है। फिर उसके बाद में उस उसी धुआं को, उसी स्मोक को और प्लस फॉग को मिक्स कर दो तो स्मॉगी एयर को फिर लोग इनहेल करते हैं, फिर प्रॉब्लम आती है। अब इसके कारण क्या है? Vehicle emission, construction dust, noxious gas from industries, stubble burning from neighbouring states, ये कई कारण हैं। इसके अलावा एनर्जी जनरेशन के लिए बायोमास और वेस्ट बर्निंग है, ये नॉर्मली की जाती है रेजिडेंशियल और कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ में। ईंटों के भट्टे चलते हैं, डीजल जनरेटर चलते हैं, बोला हालत हो जाती है ख़राब। और ये सीन आप केवल एनसीआर की बात ना करें, आप नॉर्थ इंडिया में जो प्लेन एरिया है वहाँ पर उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, बिहार, इनकी जो सिटीज़ हैं इनके हाल उठाओगे तो मोर और लेस एनसीआर जैसा ही हाल इनकी सिटीज़ में आपको मिल जाएगा। और अब की बार तो मुंबई में भी पॉल्यूशन देखने को मिला और उसका परिणाम ये हुआ कि क्रिकेट वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल मुंबई में खेला गया और वहाँ पर पटाखे नहीं फोड़े गए। क्यों? क्योंकि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा था, इसलिए बंद कर दिया, उसको कैंसिल कर दिया।
इसके अलावा देखा जाए तो इसका इकोनॉमी पर क्या असर पड़ता है। देखो बात ऐसी है कि प्रीमेच्योर डेथ्स का होना और डेथ रेट का बढ़ना, ये कहीं ना कहीं हमारे देश की जीडीपी पर सीधा असर पटकती है। लगभग सैंतीस बिलियन डॉलर का हर साल नुकसान होता है एयर पॉल्यूशन की वजह से, जो डेथ्स होती हैं उनकी वजह से, या फिर ये कहो कि जीडीपी का एक परसेंट हम हर साल लूज़ करते हैं एयर पॉल्यूशन की वजह से होने वाली प्रॉब्लम्स की वजह से। तो अब सवाल ये है कि क्या किया जाए। देखो यहाँ पर ऑप्शन है मिटिगेशन, कि कैसे एयर पॉल्यूशन को रोका जाए। तो राइटर ये बोल रहे हैं कि जो एयर पोल्यूशन हो रहा है, वायु प्रदूषण हो रहा है, उसको रोकने के लिए हमें इन्वेस्टमेंट पर ध्यान देना चाहिए। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि वो एक खर्चा है, हमें थोड़ा सा पॉजिटिव सोचने की ज़रूरत है, ठीक है। और इस इन्वेस्टमेंट का फिर बाद में सोशो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव में आगे फ़ायदा भी मिलेगा। अब देखो अलग अलग सेक्टर्स को यहाँ पर बताया जा रहा है। ट्रांसपोर्ट सेक्टर, सबसे पहला काम डीजल पेट्रोल के व्हीकल्स को बंद करो और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर के आओ। गवर्नमेंट की एक स्कीम चलती चला करती थी फेम, जिसका टारगेट था कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाए। बोलो गवर्नमेंट उस पर ध्यान नहीं दे रही है, गवर्नमेंट को उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ में पब्लिक ट्रांसपोर्ट, साइकिलिंग, इनकी फैसिलिटीज़ को प्रमोट करना चाहिए, जिससे कि और फ़ायदा होगा आपको एमिशन कंट्रोल करने में। Bio ethanol, that means biofuel को अगर यूज़ करेंगे तो इससे भी एमिशंस बहुत हद तक हम रिड्यूस कर सकते हैं। दूसरा है इंडस्ट्रियल सेक्टर। देखो जो ईंटों के भट्टे होते हैं ना, वहाँ पर पुराना जो मेथड है उसमें तो होता है fix chimney bull trunk bull trench kiln, मतलब वो बड़ी सारी चिमनी होती है भट्टे के ऊपर और उसमें से धुआँ निकलता रहता है, नीचे ईंटों की सिकाई होती रहती है। बोला इस चीज़ को हटा करके नया मेथड इंट्रोड्यूस करो, और उस नए मेथड का नाम आप याद रख लेना भाई, नए मेथड का नाम है इंड्यूस्ड ड्रॉट जिगजैग किल्न। इसमें क्या हो गया कि जो चिमनी है उसमें सीधी हवा ना छोड़ करके उसमें जिगजैग जिगजैग फॉर्म में स्ट्रक्चर तैयार करो। इससे क्या होगा कि जो एयर में जो स्मोक जा करके मिल रही है ना, वो इन जिगजैग को क्रॉस करके निकलेगी, तो पहली चीज़ तो उसका फ्यूल का प्रॉपर बर्निंग हो पाएगा, और दूसरा जो पॉल्यूटेंट है, pollutant P M two point five emission जो हो रहा है वो ट्वेंटी परसेंट तक रिड्यूस होता है, कार्बन एमिशन थर्टी परसेंट तक रिड्यूस हो जाता है। तो बोलो पुरानी टेक्निक को हटा करके नई टेक्निक अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। इसके अलावा बताया जा रहा है कि आप एमिशन रेट को थ्रू कर कंट्रोल कर सकते हो online continuous emission monitoring system के बेसिस पे। That means एक मॉनिटरिंग या सर्विलियंस मैकेनिज्म पर भी हमें काम करने की ज़रूरत है, जिससे कि जहाँ कहीं भी एमिशन ज़्यादा हो तो वहाँ पर हम टैकल कर सके। फिर आ जाइए रेजिडेंशियल सेक्टर में। देखो जो घरों के अंदर कचरे को जलाना या फिर खुले में जो काऊ डंग और ये लकड़ी जलाना ये सारा होता है, इसको रोकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नो डाउट गवर्नमेंट की उज्ज्वला स्कीम काम कर रही है, बट यस इसको और ज़्यादा इफेक्टिव बनाने की ज़रूरत है। चलिए फिर नेक्स्ट एनवायरमेंटल सेक्टर की। देखो अभी तक ये कहा जा रहा है और ये बार बार देखा भी गया है, बहुत सारे रिपोर्ट्स में भी निकल के आया है कि वेस्टर्न घाट, अंडमान निकोबार जैसे एरियाज जहाँ पर बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया डेवलप्ड है, वहाँ पर डेवलपमेंट के नाम पर आप फॉरेस्ट एरिया को लगातार कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, बोले इसका नुकसान फिर लॉन्ग टर्म में हमें उठाना पड़ता है। तो ऐसे में एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट के बीच में बैलेंस बनाना ज़रूरी है। 2022 में एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स रिपोर्ट आती है और उस इंडेक्स में इंडिया की रैंक सबसे बुरी रही। 180 कंट्री में हम 180वें नंबर पे आए कि इंडिया में बोला एनवायरनमेंट पे, पे बिल्कुल भी काम नहीं किया जाता। फिर लास्ट में राइटर एक चीज़ बोल रहे हैं कि गांधी जी ने एक चीज़ कही थी कि जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है ये कहीं ना कहीं हवा को बहुत ज़्यादा प्रदूषित कर रहे हैं, और ये बात उन्होंने 1913 में ही कह दी थी। अब आप देख लो इस बात का ये दो सौ साल से ज़्यादा है, मतलब आप देख लो 110 साल पहले की कही हुई बात है और इस पर अभी भी प्रॉपर अमल नहीं हो पा रहा है, होना चाहिए। ठीक है, तो देखो जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे हमने यहीं पर डिस्कस किए हैं। ठीक है जी, इस वीडियो को तो यहीं टर्मिनेट करेंगे, मिलते हैं फिर आगे। Thank you very much.